Hello friends, how are you all? Welcome to my channel Learn Lively. मैं हूं आरती और आज मैं आप लोगों को बहुत ही इजी वे में बताऊंगी कि tawa pizza घर पर कैसे बनाएं। तो फ्रेंड्स, हम स्टार्ट करते हैं pizza बनाना। तो उसके लिए जो हमें इंग्रेडिएंट्स लगेंगे वो इस प्रकार हैं। pizza बेस जो कि मार्केट में बहुत ही इजीली अवेलेबल है और आप चाहें तो इसे घर पर भी बना सकते हैं, वो भी अगर आप मुझे कमेंट्स में बताएंगे तो मैं उसे भी अपलोड कर दूंगी। और ये है अनियंस जो कि मैंने स्लाइसेस में काट रखा है, ज़्यादा बड़े स्लाइसेस नहीं लिए हैं क्योंकि हमें इसे तवा पे पकाना है। और ये है ग्रीन कैप्सिकम, रेड कैप्सिकम, आप चाहें तो टोमेटो भी यूज़ कर सकते हैं। ये है corn, this is butter, green chilli जो कि मुझे अच्छा लगता है स्पाइसी, और ग्रीन चिली का टेस्ट बहुत अच्छा आता है इसलिए मैंने ग्रीन चिली भी लिया है। यह है pizza सॉस जो कि मार्केट में आजकल बहुत ही इजीली अवेलेबल है, और अगर आपके पास pizza सॉस नहीं है तो आप इसकी जगह टोमेटो केचप भी यूज़ कर सकते हैं। This is red chilli flakes friends and this is oregano. और मैंने pizza में डालने के लिए अमूल का फ्रेश क्रीम लिया है। अगर आपके पास फ्रेश क्रीम नहीं है फ्रेंड्स तो आप दूध को एक बार बॉईल करके रात भर फ्रिज में रख दें और उसके ऊपर जो लेयर जमा होगी उसको आप as a fresh cream use कर सकते हैं। और ये है वेज मेयो, और हमें चाहिए होगा लास्ट में अमूल की चीज़ मैंने ले रखी है, आप कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हैं जो भी आपको मिले मार्केट में। तो फ्रेंड्स, अब हम pizza बनाना स्टार्ट कर रहे हैं। क्योंकि हम pizza तवे पे बना रहे हैं तो हमारी जो सब्जियां हैं उन्हें हमें हल्का सा फ्राई पैन में हल्का सा उन्हें धीमी आंच पर या तेज़ आंच पर हल्का सा 30 सेकेंड्स उन्हें फ्राई करना होगा। तो हम फ्राई पैन को गर्म कर लेते हैं पहले। तो फ्रेंड्स, pizza पैन गर्म हो चुका है। हम इस पर एकदम हल्का सा बटर लगाएंगे जिससे कि सब्जियां जो है पैन में चिपके ना। अब हम इसमें कैप्सिकम डाल के इसको हल्का सा सौटे करेंगे 30 सेकेंड तक बस, क्योंकि मैंने इसे बहुत ही थिन स्लाइसेस में काटा है तो हमें ज़्यादा इसे फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स, 30 सेकेंड हो गए हैं। अब हम कैप्सिकम को हटा के दूसरी वेजिटेबल को करेंगे और इसी तरह से हमें सारी vegetables onion and this green capsicum को भी कर लेंगे। अगर आप टमाटर यूज़ कर रहे हो तो उसको भी हल्का सा कर लीजिएगा, और अगर आप कोई भी अपनी पसंद की वेजिटेबल ऐड करना चाहते हैं तो उसको आप इसी तरीके से 30 सेकेंड के लिए कर लीजिएगा।
तो फ्रेंड्स, अब हम उसी प्रकार ग्रीन कैप्सिकम को भी कर लेंगे, then उसके बाद अनियन को। बस फ्रेंड्स, ये अनियन को भी हम 30 सेकेंड के लिए तेज़ आंच पर सौटे कर लेंगे विदाउट बटर एंड घी। हमने बस पहली बार में ही हल्का सा बटर लगाया था पैन पे, ताकि कोई भी सब्जियां उसमें चिपके ना। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं आप, मैंने ये तीनों को सौटे कर लिया है। अब हम चीज़ में, आप चाहें तो ऊपर से भी डाल सकते हैं, मगर मैं चीज़ में ही चिली फ्लेक्स एंड ऑरिगेनो, क्योंकि मैंने ग्रीन चिली भी लिया है तो मैं ज़्यादा रेड चिली नहीं ले रही हूँ, और ऑरिगेनो को इस चीज़ में ही मिक्स करूँगी। इसमें मिक्स करने से जब वो ब्लेंड होगा तो उसका टेस्ट बहुत ही ऑसम आता है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा जैसे मैं बता रही हूँ। अब हम इसको ऐसे मिक्स कर लेंगे। बस अब ये रेडी है। अब हम pizza को डेकोरेट करते हैं। pizza डेकोरेट करने के लिए हमें pizza सॉस चाहिए। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसकी जगह टोमेटो केचप यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। ज़्यादा नहीं, बस एक छोटा टीस्पून। अब मैं इसमें फ्रेश क्रीम लूँगी, क्योंकि इस क्रीम की वजह से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, क्रीमी। ये भी ज़्यादा नहीं, बस इतना काफ़ी है, एक टीस्पून। और थोड़ा सा मेयोनीज़। आप चाहें, आपको नहीं पसंद है मेयोनीज़ और this cream तो आप उसे स्किप कर सकते हैं फ्रेंड्स, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप सिर्फ टोमेटो केचप या pizza सॉस लगा के इसको बना सकते हैं। अब हमें ये मिक्स करके इसको पूरे pizza पे ऐसे लगा लेना है। तो फ्रेंड्स, अब ये pizza बेस पे मैंने सॉस लगा दिया है। अब हम इसमें थोड़ी सी चीज़ डालेंगे, पहले ऐसे स्प्रिंकल कर देंगे हम। अब हम इसमें वेजिटेबल्स को डेकोरेट करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं pizza डेकोरेट हो चुका है। अब हम इसमें ग्रीन चिली को स्प्रिंकल कर देंगे थोड़ी दूर दूर पे, और थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करेंगे हम, ऐसे स्प्रिंकल कर देंगे। आप अपने स्वाद अनुसार सॉल्ट को ऐड कर सकते हैं। और अब हम इसमें बाकी की जो बची चीज़ है उसको स्प्रिंकल करेंगे।
तो फ्रेंड्स, हमारा pizza फुली डेकोरेट हो चुका है। अब हम इसे पैन में रखेंगे। पहले हम पैन में हल्का बटर लगाएंगे ताकि pizza का जो फ्लेवर है वो काफ़ी अच्छा आएगा नीचे से जब इसमें बटर जाएगा तो। अब हम इसमें pizza रख देंगे और पहले हम तवे को गरम करेंगे। हम डायरेक्ट अगर उसको गैस पे रखेंगे तो हमारा pizza बर्न हो सकता है, नीचे से जल सकता है, इसलिए पहले हम तवे को गरम करेंगे, उसके बाद हम इसके ऊपर पैन रखेंगे। तो फ्रेंड्स, अब हमारा तवा जो है वो प्री हीट हो चुका है। हम उसके ऊपर पैन रखेंगे और उसको कवर कर देंगे लिड से। और फ्रेंड्स, हमें इसको तब तक पकाना है जब तक हमारी चीज़ पूरी मेल्ट ना हो जाए। हमारी जब चीज़ मेल्ट हो जाएगी तो हमारा pizza पक चुका होगा। एटलीस्ट ये 10 मिनट लेगा आपका, तो आप इसे लो फ्लेम पे 10 मिनट तक ऐसे ढक के पकने दें। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि pizza अब रेडी हो चुका है। लगभग 10 मिनट पूरे हो गए हैं और आप देख सकते हैं चीज़ भी किस तरीके से मेल्ट हो रही है। तो अब हम फ्लेम को बंद करेंगे और pizza सर्व करने के लिए रेडी है। तो फ्रेंड्स, pizza रेडी है। आप देख सकते हैं ये कितना डिलीशियस दिख रहा है, जूसी एंड चीज़ी pizza. ये बच्चों को, बड़ों को, सभी को बहुत पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, रेडी है हमारा डिलीशियस pizza, 10 मिनट्स में रेडी। आप इसे बनाइए और मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको मेरा pizza कैसा लगा। तो फ्रेंड्स, मैंने pizza को pizza कटर से कट कर लिया है। आप देख सकते हैं कि pizza कितना चीज़ी और यमी दिख रहा है। फ्रेंड्स, आप ज़रूर इसे घर पे ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको मेरा pizza कैसा लगा। तो friends, thank you for watching. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें और मैं आगे ऐसी ही और भी यमी यमी डिशेस लेके आने वाली हूँ। तो please do subscribe my channel and thank you for watching. Bye bye.